इंटर पास करने वाली लड़कियों को मिलेंगे 25,000-40,000 रूपिय आपको बता दे कि मुख्य मंत्री कन्याप-ुधान यूजना के तहत, यानी 2 वेल्थ पास करने वाली लड़कियों को 25,000-40,000 रूपिय दिये जाएंगे चात्राओं का डिजल्ट 83% से जादा रहा है आपको बता दे कि इस साल बिहार बोर्ट BSEB 12 एकजाम 2022 में चात्राओं का डिजल्ट 83% से जादा रहा है यहां हम आप लोगों को बताते हैं कि मुख्य मंत्री करन्या उद्धा निवजना ऑनलाइन अप्लाइ कैसे करें अप्लाइ करने की परकिरिया क्या है तो अप्लाइ करने की परकिरिया जान लिजिए सबसे पहले तो जरूरी डोकुमेंट से उसके बारे में बता देते हैं बिहार की अस्थानिय निवासी हो, 12th यानि इंटरपास हो अधार कार्ड, वोटर एडी कार्ड, बैंक की पासपूक पासपोर्ट साइज फोटो, आयप परमानपत, 12th का मार्क सिट और कैसे ओनलाइन करना है, वो भी आपको बताते चले सबसे पहले एक कल्यान की अधिकारी वेब साइट पढ़ जाए लिंक नीचे दिया गया है, इसके बाद मुख्यमंत्री कन्या उत्था नियोजना मुख्यमंत्री बालिका मध्यमिक प्लस टू प्रोत्साहा नियोजना 2022 के लिए आवेदन करे, लिंक पर क्लिक करे, उसके बाद अपलाई करे अब रजिस्टेशन नमबर 12 यानि बड़बी का प्रापतांक, अंक और डाले अब आपको अपलिकेशन फॉर्म मिलेगा, अपलिकेशन फॉर्म में मांगे गई जानिकारी भड़े और डोकॉमेंट को सनलगन करे अब जानकारी देने के बाद सम्मिट बटन पर क्लिक करे, इन छात्राओं को 40,000 रुपया मिलेगा आपको बताते चले कि किन छात्राओं को 40,000 रुपया मिलेगा तो दरसल बिहार में अलप संख्यक, मनेडेटरी और SCST की लर्खिया अगर फॉर्स डिविजन से इंटर यानि 12 पास करती है तो उन्हें 15,000 रुपय अतिरिक्त मिलेंगे यानि उन्हें कूल 40,000 रुपय मिलेंगे एरासी कल्यान भी भाग देता है इसके लिए अलग से फॉर्म भरना होता है बिहार बोर्ट इंटर 222 के नतीजे बताते चले कि पिछले वर्सों के तरह इस बार BACB बोर्ट 12 एकजाम 2022 के नतीजों में लड़किया आगे रही है जहां कूल 76.66% लड़के पास हुए है वहीं 81.28% लड़कियों ने पास परतीसत हासिल किये वहीं पिछले वर्स के पास परतीसत की बात करे तो 2021 में कूल 80.57% शात्रों ने परिक्षा उत्र निकी थी जिसमें 75.71 लड़के थे तो सुना आप लोगोंने की कैसे बिहार भूट के फर्स्ट डिविजन वाले जितने भी शात्रा हैं उनको कैसे 25,000 से लेकर 40,000 रूपे मिलेंगे तो आप अपना रजिस्टेशन फॉर्म रजिस्टर करें धन्यवाद झाले जिस्टेशन वाले